हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे game changing risk management strategy. जी हाँ, यही स्ट्रेटजी आपको प्रॉफिटेबल बनाएगी। ये वीडियो उन सभी ट्रेडर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जो मार्केट में स्ट्रगल कर रहे हैं या अभी लॉस में है, क्योंकि अगर आपका पीनल या फिर आप लगातार लॉस कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, वो गलतियां भी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, उसका समाधान भी इस वीडियो में करने वाले हैं। अगर आप ऑप्शन बायर हो, ऑप्शन सेलर हो, या फिर आप फ्यूचर में ट्रेड करते हो या स्टॉक में काम करते हो, अगर आप ट्रेडिंग के फील्ड में हो तो ये वीडियो सभी लोगों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक पर होने वाला है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखना, इस वीडियो में आपकी सभी समस्याओं का समाधान मिल जाएगा। और कहीं ना कहीं मैं आपको वो भी दिखाने का ट्राई करूंगा कि अगर आप इस स्ट्रेटजी के माध्यम से चलते हो तो कहीं ना कहीं आप जीरो लॉस के आसपास कैसे अपना ट्रेडिंग को कर सकते हो और बिना कैपिटल पर बहुत ज़्यादा रिस्क लिए हुए भी कहीं ना कहीं आप एक प्रॉफिटेबल Trader बनने की शुरुआत कर सकते हो। तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए हम सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखो, सबसे पहले हम जब भी स्टॉक मार्केट में कदम रखते हैं तो हमारे पास एक कैपिटल होता है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों का सवाल ये होता है कि कैपिटल पर कितना रिस्क ले या फिर पर ट्रेड कितना रिस्क ले, लेकिन मैं आपको वो चीज़ें सिखाऊंगा जो रियल, अ, मार्केट में काम आएगा और जो प्रैक्टिकल चीज़ें होंगी, ठीक है। ऐसा भी कोई थ्योरी कुछ फॉलो नहीं करने वाला हूँ। तो मैं कैपिटल मान लेता हूँ एक लाख रुपए आपके पास है, ठीक है, वन लाख कैपिटल है आपके पास। ये मैं क्यों वन लाख मान रहा हूँ, हो सकता है आपके पास कम भी हो सकता है आपके पास ज़्यादा भी हो। मैं वन लाख इसलिए मान के चल रहा हूँ ताकि आप लोगों को चीज़ें समझने में भी आसान हो, ठीक है। अगर आपके पास इससे कैपिटल कम या ज़्यादा हो तो आप उसके हिसाब से प्रैक्टिकली रिलेट कर सकते हैं। देखो, अगर आपके पास कैपिटल वन लाख है या फिर सपोज करो कितना भी कैपिटल है, तो आपका पर मंथ रिस्क कितना होना चाहिए? अगर मैं आप लोगों से ये सवाल पूछूं तो शायद आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा, ठीक है। लेकिन मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि आपका कैपिटल जितना भी आप स्टॉक मार्केट में डाल रहे हो उस पर मान लो कि फिफ्टी परसेंट का मैक्सिमम रिस्क होना चाहिए। ये है आपका वन मंथ का कैलकुलेशन, ठीक है। अभी आप लोग सोचोगे यार कि मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा था कि जीरो लॉस पर कैसे काम करना है और यहाँ पर मैं फिफ्टी परसेंट रिस्क बता रहा हूँ। लेकिन गाइज ये मैं केवल और केवल कैलकुलेशन के लिए बता रहा हूँ। अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि कैसे क्या-क्या कहानियाँ होती हैं और किस तरह से आप कहीं ना कहीं कैपिटल पर कम से कम रिस्क लेकर के भी काम कर सकते हो अगर आप प्रॉपर risk management strategy को फॉलो कर रहे हो। अब देखो, एक महीने का रिस्क आपका फिफ्टी परसेंट हो गया, ठीक है। आपके कैपिटल का एक लाख रुपए है तो पचास हज़ार रिस्क पर हो गया। अगर आपका दस हज़ार रुपये है तो आपका पाँच हज़ार रुपये रिस्क पर हो गया, ठीक है। इसी तरह से आप, आ, अपना एज्यूम कर सकते हो अगर आपका कैपिटल ज़्यादा या कम है तो भी।
अब देखो एक महीने में ट्रेडिंग डे कितने होते हैं। अगर एक महीने में मैं बात करूं ट्रेडिंग डेज की, तो सैटरडे संडे हटा करके लगभग 20 डेज आपको मिलेंगे ट्रेड करने के लिए, ठीक है। किसी में 19 होंगे, किसी में 21 होंगे, ऐसे ही होगा। मान लेता हूँ मैं 20 ट्रेडिंग डे होते हैं। तो इस हिसाब से आपका क्या रिस्क बना पर ट्रेड का। पर ट्रेड का अगर मैं आपसे लोगों से पूछूं तो क्या रिस्क बना, इस हिसाब से 20 ट्रेडिंग डे होते हैं और 50% आप लोगों का मैक्सिमम रिस्क है। तो इस हिसाब से कहीं ना कहीं आप लोगों का 2 से लेकर के 2.5% तक का पर ट्रेड या फिर मैं बोल दूं पर डे का रिस्क हो जाएगा, ठीक है। ये है कैलकुलेशन सही कि आपका डेली का रिस्क कितना होना चाहिए। मतलब अगर आप 1 लाख से काम कर रहे हो तो ये मान लो 50% आपका एक महीने में आप रिस्क ले सकते हो, तो आपका 2 से 2.5% आप डेली का रिस्क ले सकते हो, ठीक है। 2 से 2.5% मतलब अगर आप टर्म्स ऑफ रुपीज़ की बात करोगे 2000 से लेकर के 2500 का आपका डेली रिस्क होना चाहिए। इससे ज़्यादा आपका रिस्क किसी भी कीमत पर नहीं होना चाहिए। बहुत सारे लोग बोल देते हैं कि 1% डेली का ट्रेड लो, 1% का डेली का रिस्क लो, लेकिन कहीं ना कहीं जब आप प्रैक्टिकल चीज़ें जब करने जाओगे मार्केट में तो 1% थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपको तकलीफ देगी, आपका रिस्क थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है। ये देखो, ये मैक्स लिमिट है, ध्यान रखना, 2 से 2.5% डेली का आप अधिकतम रिस्क ले सकते हो। अब इसके बाद समझो, कोई भी अगर आप ट्रेड कर रहे हो, कोई भी अगर आप ट्रेड ले रहे हो, उसके चांसेस कितने हैं मैं आपको बता दूं। अगर आप आंख बंद करके भी, अगर आप आंख बंद करके भी ट्रेड ले रहे हो तो या तो आपको प्रॉफिट होगा उस ट्रेड में, ठीक है, या तो उस ट्रेड में आपको नुकसान होगा। अभी मैं किसी भी स्ट्रेटजी की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, या तो आपको प्रॉफिट होगा या तो आपको नुकसान होगा। तो इसमें चांसेस क्या है, 50% चांसेस है आपके प्रॉफिट करने के, 50% चांसेस है आपके लॉस करने के, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपकी जो एक्यूरेसी है 50% में लेकर के चल रहा हूँ। देखो 50% मैं क्यों लेकर के चल रहा हूँ, अगर जब भी मैं बात करता हूँ प्रैक्टिकल वे की, तो प्रैक्टिकल वे में चीज़ें थोड़ा सा अलग हो जाती हैं। हालांकि अगर आप एक देखो, अगर आप एक सही डायरेक्शन में काम कर रहे हो, सही ट्रेडिंग वे में काम कर रहे हो, तो आपका 70 से 80% एक्यूरेसी तो बहुत ही ज़्यादा आराम से होगा। लेकिन मैं कोई आपको प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजी नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ risk management strategy. चाहे आप कोई सी भी कितनी भी कितनी ख़राब भी ट्रेडिंग करते होगे, लेकिन फिर भी आप कहीं ना कहीं कैसे अपने कैपिटल को बचा करके चल सकते हो वो मैं आपको ये सिखाने वाला हूँ। बिकॉज इस मार्केट में जिसके पास कैपिटल है वो राजा है, मैं बार बार बताता हूँ, और लोग हमेशा इन चीज़ों को अवॉइड करते हैं।
अब यहाँ मैं मान लेता हूँ कि आप एकदम बिगिनर हो, आप एकदम फ्रेशर हो, आपके पास कोई जानकारी नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपका वन रेशियो वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी है, फिर भी देखो अब बीस ट्रेडिंग डे थे, एक महीने में हमने डेली ट्रेड किया, पचास परसेंट या तो प्रॉफिट हो गया तो लॉस होगा, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस रहते हैं। तो मैं मान तो फिफ्टी परसेंट कितना हो गया बीस दिन का, दस दिन, दस दिन आपको प्रॉफिट हो गया और दस दिन कहीं ना कहीं नुकसान हो गया, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दोनों के चांसेस हैं। दस दिन नुकसान हुआ तो नुकसान तुम्हारा फिक्स है दो से ढाई परसेंट, मान लेता हूँ मैं टू ही परसेंट का, ठीक है। तो कहीं ना कहीं फोर्टी परसेंट का आपको नुकसान हो जाएगा केवल और केवल दस दिनों में। लेकिन कहीं ना कहीं एक महीने में आपको दस दिन प्रॉफिट भी हुआ रहेगा, दस दिन प्रॉफिट भी होगा। तो मैं ये मान के चलता हूँ कि जितना आपने लॉस लिया था उतना ही कहीं ना कहीं आपने प्रॉफिट भी कर लिया, ठीक है। तो यहाँ सॉरी यहाँ ट्वेंटी परसेंट का रिस्क रहेगा और यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट का आपको प्रॉफिट भी रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ें समझने का ट्राई करो, दस दिन हमने ट्रेड किया जिसमें प्रॉफिट हो गया दो दो परसेंट का, बीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। दस दिन हमने ट्रेड लिया जिसमें हम लोग को बीस परसेंट का नुकसान हो गया। तो इस हिसाब से अगर आप एक महीने में ट्रेडिंग किए, आपकी एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट भी रही तो कहीं ना कहीं आप जीरो परसेंट के रिस्क पर निकल गए, मतलब ना आपका कुछ जेब से गया ना कुछ आपको मिला, ठीक है, थोड़ा बहुत चार्जेस वगैरह लगे होंगे। ये तो मैं सबसे बुरा से बुरा कंडीशन में बता रहा हूँ, क्योंकि फिफ्टी परसेंट तो लगभग चांसेस रहते हैं आपके प्रॉफिट करने के। लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे ना, यहाँ पर एक कैच है, फिर भी अगर आप देखोगे इतनी सारी चीज़ें होने के बाद भी आप लॉस में हो, क्यों लॉस में हो? उसका रीज़न यही है मेरे दोस्त कि आप कभी भी रिस्क पर ध्यान नहीं देते। आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप जल्दी एग्जिट कर दे रहे हो, आपको जिस दिन लॉस हो रहा है आप वेट कर रहे हो, होल्ड करके बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो। आपको कोई मतलब नहीं है कि कैपिटल का दो परसेंट जा रहा है कि दस परसेंट जा रहा है कि बीस परसेंट जा रहा है, बस आप ट्रेड लेकर के बैठे हो, बहुत बड़ा बड़ा रिस्क ले रहे हो, ओवर ट्रेडिंग कर दे रहे हो। ओवर ट्रेडिंग कर करके आप लोग अपने कैपिटल की धज्जियाँ उड़ा देते हो। एक ही दिन में एक एक महीने का प्रॉफिट किया हुआ कहीं ना कहीं एक एक दिन में आप लोग अपना पी एन एल रेड में करते हो। अपना आप लोग पी एन एल खोलो, पी एन एल खोलो और उसमें बस चेक करो कि कितने दिन आपके ग्रीन में गए हैं, कितने दिन आपके रेड में गए हैं। अगर ग्रीन में बीस ट्रेडिंग डे में अगर आपके बारह ग्रीन में गए हैं, आठ रेड में गए हैं, तो भी कहीं ना कहीं आप प्रॉफिटेबल बन सकते थे, लेकिन बस आपने risk management को फॉलो नहीं किया। और ये भी देखना, रेड में गए हैं जिस भी दिन अगर आपके आपको लॉस हुआ रहेगा उस दिन आप लोग देखोगे कि आप लोग को एक बड़ा अमाउंट लॉस होता है, और जिस दिन भी प्रॉफिट में हो, हो गया उस दिन देखोगे छोटा मोटा प्रॉफिट होता रहेगा, ठीक है। यही मेन सबसे ज़्यादा रीजन है, यही बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आप risk management strategy को फॉलो करो अपने कैपिटल का किसी भी कीमत पर। अभी तक आप लोग को ओवरव्यू कुछ ना कुछ सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अपने कैपिटल का डेली का डेली एक सिस्टम बना लो, दो से ढाई परसेंट से ज़्यादा आपको रिस्क नहीं लेना है, चाहे मार्केट में कुछ भी हो जाए।
अगर आप एक लाख रुपए से ट्रेडिंग कर रहे हो तब की मैं बात करूँ, ये किसके लिए एप्लीकेबल होगा? ये ऑप्शन सेलर्स के लिए एप्लीकेबल होगा, जो स्टॉक में काम करता है उसके लिए एप्लीकेबल होगा, जो फ्यूचर में काम करते हैं उनके लिए एप्लीकेबल होगा। ऑप्शन बाइंग क्या करेंगे, ऑप्शन बायस क्या करेंगे, क्योंकि ऑप्शन बायस का दो से ढाई परसेंट रिस्क नहीं होता है, ऑप्शन बायस का कहना है कि रिस्क ज़्यादा ही होता है पर ट्रेड का, तो मैं अभी उसको भी बताऊंगा। आई होप आप ये भी मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। अब देखो यहाँ पर कैच क्या है, अभी तो मैंने आपको बता दिया, अभी तो मैंने आपको सिंपल सी चीज़ें बता दी फिफ्टी परसेंट का हिसाब से, ठीक है। लेकिन अगर आप सही चीज़ों को फॉलो कर रहे हो, ठीक है, सही चीज़ को फॉलो कर रहे हो, तो आपकी पहली बात एक्यूरेसी भी हाई होगी। अब देखो प्रॉफिटेबल बनने के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं आपको उसका सिंपल सी चीज़ें बता रहा हूँ, यहीं पर कैच करा बता बताने का ट्राई करता हूँ। अगर आप प्रॉफिटेबल या फिर एक अच्छे सिस्टम पर काम करो तो आपकी एक्यूरेसी एटलीस्ट सत्तर परसेंट आप लोगों की एक्यूरेसी होनी चाहिए, अगर आप सही सिस्टम पर काम कर रहे हो तब की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। हालांकि एक्यूरेसी स्ट्रेटजी की तो अस्सी नब्बे परसेंट भी होती है जब, लेकिन रियल मार्केट में आप जाओगे काम करने तो उसकी एक्यूरेसी कहीं ना कहीं आपको थोड़ा बहुत कम होने को मिल सकती है, क्योंकि आप कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत गलती भी कर सकते हो। ये चीज़ें दिमाग में डाल के चलना आप लोग। सत्तर परसेंट एक्यूरेसी है तो मतलब क्या हुआ, एक महीने में अगर बीस ट्रेडिंग डे होते हैं तो उसमें से प्रॉफिट कितने दिन होगा और नुकसान कितने दिन होगा वो समझो। तो आपको जो है वो बीस में चौदह डेज प्रॉफिट के होंगे, ठीक है, ये प्रॉफिट के होंगे चौदह दिन। वहीं नुकसान की बात करोगे तो छः दिन आपको नुकसान का मुंह देखना पड़ेगा, ठीक है, छः दिन नुकसान का मुंह देखना पड़ेगा। अब मैं मानता हूं कि जितना का आप रिस्क ले रहे थे उतना का ही प्रॉफिट कर रहे हो, मतलब लगभग दो परसेंट का आप रिस्क ले रहे हो पर trade, दो परसेंट का प्रॉफिट करो तो इंटू टू परसेंट कर लो, तो मतलब चौदह दिनों में आप लगभग अट्ठाईस परसेंट का प्रॉफिट लेकर के जाओगे, ठीक है। यही अगर छः दिनों की बात करोगे तो छः दिनों में नुकसान भी होगा लगभग दो परसेंट का। दो परसेंट अगर आप नुकसान लोगे तो कहीं ना कहीं आपको छः दूनी बारह परसेंट का नुकसान होगा। तो ओवरऑल अगर आप सब काट पीट दोगे तो भी कहीं ना कहीं आप सोलह परसेंट का नेट पॉजिटिव में रहोगे, सोलह परसेंट का नेट प्रॉफिट में रहोगे। अभी मैं one ratio one, one ratio one पर मतलब जितना आपका आप रिस्क ले रहे हो उतना का ही आपको प्रॉफिट भी हो रहा है, तब की मैं बात करूँ। थोड़ा सा बस एक्यूरेसी आपने हल्का सा इंक्रीज कर दी है। वहीं अगर जैसे ही आप risk reward ratio one ratio two का कर लेते हो, मतलब अगर आप रिस्क ले रहे हो किसी भी trade पर दो परसेंट का, तो आपको प्रॉफिट कहीं ना कहीं चार परसेंट का होना चाहिए, ठीक है। मतलब अगर इन टर्म्स ऑफ रुपीज़ में बात करोगे तो अगर आप रिस्क ले रहे हो हज़ार रुपये का तो आपको प्रॉफिट होना चाहिए दो हज़ार रुपये का, ठीक है। और मैं मान लेता हूँ आपकी एक्यूरेसी फिफ्टी परसेंट ही है, फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी पर भी आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो, बस अगर आप risk management को फॉलो करोगे तब की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे ही फिफ्टी परसेंट एक्यूरेसी होगी तो चीज़ें बदल जाएंगी, चीज़ें बदल जाएंगी, इसका मतलब क्या होगा, आपके 10 दिन प्रॉफिट के होंगे, ठीक है, 10 डेज आप प्रॉफिट करोगे, 10 डेज आपको नुकसान होगा, तभी तो 50% एक्यूरेसी है, ठीक है। ये लॉस हो गया और ये प्रॉफिट हो गया, 50% एक्यूरेसी में मान के चल रहा हूँ। 10 दिन अगर आपने नुकसान किया, आपको नुकसान कितने का है, लगभग 2 से ढाई परसेंट, मैं मान लेता हूँ 2% का आप डेली रिस्क ले रहे हो, तो 10 दिनों में कितना का नुकसान होगा आपको, 20% का कहीं ना कहीं नुकसान हो जाएगा। वहीं 10 दिन जब भी आप प्रॉफिट कर रहे हो ना, तो आप रिस्क का दुगना, रिस्क का दुगना कितना हो जाएगा, चार परसेंट, चार परसेंट का प्रॉफिट कर रहे हो, तो मतलब 40% का आपने 10 दिनों में प्रॉफिट कर लिया, 10 दिनों में आपने 20% का नुकसान कर लिया, फिर भी कहीं ना कहीं आप ओवरऑल 20% के पॉजिटिव में रहोगे। तो ये है गाइस risk management की पावर। लेकिन हम लोग हमेशा स्किप कर देते हैं, जब लॉस हो जाता है तो इमोशन में बहने लगते हैं। भाई मेरे, ये गलती मत करो, इमोशन लेस ट्रेडिंग करो, अपने ट्रेडिंग के, आ, अपने कैपिटल के हिसाब से पर डे का रिस्क निकालो, उसी रिस्क के अंदर ट्रेड करो। किसी भी कीमत पर अगर उतना रिस्क हो जा रहा है तो उसके बाद ट्रेड बिल्कुल मत करो, ओवर ट्रेडिंग को छोड़ो, कंट्रोल करना पड़ेगा, तभी जाकर कहीं ना कहीं आप प्रॉफिटेबल बन पाओगे। हम लोग हमेशा risk management को इग्नोर करते हैं, इसी की वजह से पीनल ग्रीन होता है। कभी आप अपना पीनल उठा के एक बार देख लेना, समझ में आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं ऑप्शन बायर की। देखो ऑप्शन बायर में भी चीज़ें सेम ही है, लेकिन बस एक चीज़ कैच है, क्योंकि देखो ऑप्शन बायर का रिस्क हमेशा ज़्यादा बड़ा होता है, क्योंकि वो बाई करते हैं दस हज़ार का कैपिटल से पूरा बाई कर लेंगे, बीस हज़ार कैपिटल से पूरा बाई कर लेंगे। तो समझो अब यहाँ से ऑप्शन बायर का गेम स्टार्ट होता है। अगर आप ऑप्शन बाइंग कर रहे हो ना, क्या कर रहे हो, ऑप्शन अगर आप बाई कर रहे हो और आपके पास 1 लाख कैपिटल है, ठीक है, 1 लाख कैपिटल है, 1 लाख आपके बैंक अकाउंट में होना चाहिए, ना कि ट्रेडिंग अकाउंट में। आप उस 1 लाख में से 25% ही केवल अपना डीमैट अकाउंट में आप डालोगे, ठीक है, डीमैट अकाउंट में डालोगे, मतलब 1 लाख आपके पास पूंजी है तो आप 25% उसका ट्रेड कर पाओगे, ठीक है। मतलब आपके पास 25,000 से आप कहीं ना कहीं ऑप्शन बाइंग करना शुरू करना, ठीक है। लेकिन आपके पास, हाँ, आपके पास साइड में पचहत्तर हज़ार रुपये होने चाहिए, साइड में पचहत्तर हज़ार रुपये होने चाहिए, और आपका पर ट्रेड का रिस्क लगभग 10% का होना चाहिए। अगर आप पच्चीस हज़ार से बाई करो तो आपका दो हज़ार रुपये का रिस्क रहेगा ही रहेगा। दस परसेंट अगर आप रिस्क ले रहे हो पच्चीस हज़ार रुपये, तो दो से ढाई हज़ार रुपये का आपका कहीं ना कहीं रिस्क रहेगा, ठीक है। ये मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूँ। तो इन टर्म्स ऑफ रुपीज़ में अगर आ गए आप, तो वहाँ हम ऑप्शन सेलिंग में 1 लाख रुपए लगा रहे थे या फिर, अ, फ्यूचर में 1 लाख रुपए लगा रहे थे, तो उसका दो परसेंट, दो परसेंट रिस्क कितना होता था, दो से ढाई परसेंट, दो हज़ार से लेकर के पच्चीस सौ रुपये का। लेकिन अगर आप वही ऑप्शन बाइंग करते हो तो पूरा कैपिटल पहली बार डालना ही मत, अगर डाल दिया तो फिर वही उसी दिन कहानी खराब हो जाएगी, क्योंकि ऑप्शन बायस का रिस्क थोड़ा बड़ा होता है। और आप अधिकतम, अधिकतम पर डे कितना रिस्क ले सकते हो, 10% रिस्क ले सकते हो। आपके पास जितना भी कैपिटल है, किसी के पास हो सकता है 2 लाख हो, किसी के पास हो सकता है 4 लाख हो, किसी के पास हो सकता है पचास हज़ार हो। अगर आपके पास पचास हज़ार ही कैपिटल है तो आप इसका 1/4 भाग ही कहीं ना कहीं डीमेट अकाउंट में डालना मतलब पचास हज़ार है तो लगभग बारह हज़ार रुपये अपने डीमैट अकाउंट में डालना और बारह हज़ार का दस परसेंट ही आपको ट्रेड पर ट्रेड पर रिस्क लेना है, पर दिन रिस्क लेना है, ठीक है। इसी हिसाब से आपको ट्रेडिंग करना है। अब आप बोलोगे सर कि पर दिन का रिस्क तो फिक्स होता नहीं है, बिल्कुल सही बात बोला है आपको आपने। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो चीज़ों कैसे आपको फिक्स करना है रिस्क, वो भी मैं सिखा देता हूँ। अब देखो किसी दिन हो सकता है कि पाँच पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल जाए, ठीक है, और किसी दिन हो सकता है आपको दस पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल जाए, ठीक है। तो जिस दिन आपको पाँच पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल रहा है उस दिन आप सपोज करोगे अगर चार लॉट में भी काम कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपका रिस्क कहीं ना कहीं छोटा मिल रहा है तो आप उस दिन चार लॉट में काम कर लो। लेकिन जिस भी दिन अगर आपको दस, दस पॉइंट का एसएल मिला है तो उस दिन आप दो ही लॉट में काम करो, तब जा करके कहीं ना कहीं आपका पर ट्रेड का रिस्क मैनेज हो पाएगा, क्योंकि डेली कहीं ना कहीं हर दिन अलग अलग एसएल मिलता है। जैसे थोड़ा सा इसको और मैं इजी करता हूँ, जैसे मान लो कि मैं निफ्टी में काम कर रहा हूँ, ठीक है, निफ्टी में मैं काम कर रहा हूँ, निफ्टी में पचास क्वांटिटी का एक लॉट होता है, ठीक है, पचास क्वांटिटी मैंने कर और एक दिन मैंने ट्रेड किया तो इसी पर मुझे रिस्क मिल गए, कितना का मिल गया, स्टॉप लॉस मिल गया, मान लो सपोज करो कि दस पॉइंट का, दस पॉइंट का स्टॉप लॉस मिल गया, तो दस इंटू पचास कितना हुआ, पाँच सौ, पाँच सौ पर लॉट का रिस्क हो गया। अब हमारा जो रिस्क कैपेसिटी कितना है, दो हज़ार का है, क्योंकि हमारे पास कैपिटल कितना है, वन लाख रुपए है। तो हम यहाँ पर उस दिन चार लॉट में काम कर सकते हैं, तब जाकर के कहीं ना कहीं दो हज़ार रुपये का रिस्क होगा, ठीक है। अब जरूरी तो है नहीं कि हर दिन दस पॉइंट का रिस्क मिल जाए, हो सकता है कि किसी ट्रेड में आपको बीस पॉइंट का एसएल मिल जाए। मान लो कि मुझे बीस पॉइंट का एसएल मिल गया, तो पर लॉट में कितना रिस्क हुआ, पर लॉट में आपका वन थाउजेंड रुपीज़ ही रिस्क हुए, ठीक है, वन थाउजेंड का रिस्क हो गया। तो इस दिन हम क्या करेंगे, इस दिन हम मैक्सिमम दो क्वांटिटी में काम करेंगे, तो जाकर के कहीं ना कहीं मुझे दो हज़ार रुपये का लॉस होगा उस ट्रेड में, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी क्वांटिटी को मैनेज करके भी रिस्क को मैनेज तरीके में काम करो। एक चीज़ समझ जाओ, जो इतने ज़्यादा हम लोग लॉट को फ्लक्चुएट करते हैं ना, उसमें भी दिक्कत होती है। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता है कि किस दिन हमारा ऐसा जाएगा। हम लोग एक से दो दिन तीन दिन लगातार एक से दो दो लॉट में प्रॉफिट करेंगे, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, अगले दिन सीधे सीधे दस लॉट में मार लेंगे भाई। तो भाई साहब दस लॉट में अगर एसएल छोटा सा भी हिट हो जाएगा तो ये जितना भी एक दो तीन लॉट में प्रॉफिट किया था दो तीन दिन, वो सब का सब प्रॉफिट एक ही दिन में चला जाएगा। तो ये risk management की ये ताकत है, समझ जाओ। Risk management को अगर आप अच्छे से फॉलो कर लोगे तो मैं इतना दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप एक प्रॉफिटेबल बनने की जर्नी में बहुत बड़ा कदम उठा लिए हो। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। अगर ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करना कैसा लगा आपको वीडियो। ये चीज़ें थोड़ी सी बोरिंग ज़रूर होती हैं, लेकिन बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जब तक आप इन सब चीज़ों को फॉलो नहीं करोगे आपका कैपिटल ग्रीन में रहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आपके मन में कुछ और भी सजेशन होंगे तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।